हेलो दोस्तों, तो हमसे एक सवाल पूछा गया है कि हम डेट और टाइम का फोल्डर vba से कैसे बना सकते हैं। तो नॉर्मली डेट का फोल्डर तो हम इस तरीके से बनाते हैं। अगर मैं न्यू पे जाके यहाँ पे फोल्डर बनाता हूँ तो जो आज डेट है, मान लो जैसे आज डेट है 25 मार्च और 2023, इस तरीके से बनाते हैं। और जो टाइम होता है ना, टाइम के लिए जैसे अभी 10 बजे हैं तो मैं 10 लिखने के बाद अगर कॉलन प्रेस करूं तो ये अलाउड ही नहीं है, कॉलन हम फोल्डर नेम में लिखवा ही नहीं सकते हैं। तो मोस्टली जब हमें डेट और टाइम का फोल्डर बनाना होता है तो हम क्या करते हैं, हम डेट लिखते हैं 25/3/2023, फिर अंडरस्कोर लगा के टाइम लिख देते हैं, जैसे 10, 9 और 10 सेकेंड। तो पहली डेट होगी हमारी, फिर उसके बाद टाइम। तो इस तरीके से आप डेट और टाइम का फोल्डर बना सकते हैं। अब इसको vba से कैसे बनाना है वो हम आपको सिखा देते हैं, बहुत ही आसान है। तो चलिए चलते हैं vba एडिटर में और कोड लिखना स्टार्ट करते हैं। vba में कई तरीके से हम फोल्डर बना सकते हैं, तो सारे तरीके आपको सिखा देते हैं। सबसे पहला होता है हम लिखे mkdir, उसके बाद फोल्डर का पाथ दे दे जहां पर बनाना है और जिस नाम से बनाना है। तो जैसे हमारा जो ये करंट फोल्डर है जहां पर हमारी कोड फाइल रखी है वहीं पर बनाना है, तो हम यहाँ लिखेंगे this workbook dot path और इस वाले फोल्डर के अंदर हमें फोल्डर बनाना है किससे, डेट और टाइम से। तो उसके लिए हम नाउ लिखेंगे, नाउ से हमें अभी का जो भी करंट डेट और टाइम होगा दोनों मिल जाएंगे और इसको फॉर्मेट कर देंगे हम vba dot format से। और इसको फॉर्मेट कैसे करेंगे, हमें चाहिए D D M M Y Y Y and then underscore लगाएंगे हम और H H M M S S. तो अगर मैं इतना कोड कॉपी करूं, ओके, और कंट्रोल जी प्रेस करके इमीडिएट विंडो को ओपन करके अगर यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा के इस कोड को लिखूं और एंटर की प्रेस करूं तो आप देखो मुझे यहाँ पर डेट मिली है और उसके बाद यहाँ पर टाइम मिल रहा है। तो इस तरह की एक स्ट्रिंग मिल गई है, इस स्ट्रिंग से ये फोल्डर हमारा बनने वाला है। तो हम क्या करें, राइट साइड में इसको खोलते हैं और लेफ्ट साइड में अपना फोल्डर रखते हैं। जो फोल्डर हमने पहले बनाया था उसको कर देते हैं डिलीट और इस कोड को करते हैं हम रन। देखो जैसे ही मैंने रन किया इस कोड को, हमारा एक फोल्डर डेट और टाइम से बन गया है। तो एक तरीका तो हमारा ये है। दूसरा तरीका क्या है कि हम लिखे file system dot M K D I R और उसके आगे सेम ही हमें यूज करना है।
इस तरीके से हमने डेट और टाइम के लिए स्ट्रिंग बनाई थी, वही स्ट्रिंग कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देनी है। ठीक है, एक्चुअली में सेम ही फंक्शन हम दोनों जगह यहाँ पर यूज कर रहे हैं। तो मैं इस कोड को करता हूँ एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट हुआ और देखो इस बार हमारा न्यू फोल्डर हमारे लिए बन गया है। एक और तरीका है जिससे हम फोल्डर बना सकते हैं, उसके लिए हमें ना एक लाइब्रेरी ऐड करनी होगी। तो टूल्स में जाएंगे, रेफरेंसेस में आपको ना ये माइक्रोसॉफ्ट स्क्रिप्टिंग रन टाइम नाम की लाइब्रेरी अपने प्रोजेक्ट में ऐड करनी होगी और फिर एक क्लास का ना ऑब्जेक्ट हमें चाहिए होगा। तो उसके लिए एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं हम एफएसओ नाम से, और यहीं पर इसका इंस्टांस हम क्रिएट कर लेते हैं और क्लास हमारी होगी स्क्रिप्टिंग लाइब्रेरी के अंदर फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट, और फिर हम यूज करेंगे F S O dot create folder और उसके आगे पाथ दे देंगे। पाथ तो वही रहेगा जो हमने ऊपर बनाया था। और इसको राइट साइड में खोल के अब रन करें इस कोड को, तो देखो ये भी हमारे लिए एक फोल्डर बना देगा। तो ये तीन तरीके हैं जिससे हम फोल्डर बना सकते हैं, और ये वो तरीका है जिससे अभी की जो भी डेट और टाइम है उसको हम फॉर्मेट कर सकते हैं। इसको किसी भी तरीके से आप फॉर्मेट कर सकते हैं। इस तरीके से बनाना चाहें ऐसे बना लें आप। अगर आपको इस तरीके से बनाना है कि डी डी एम एम और वाई वाई लिख के आए तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। और डेट और टाइम के फोल्डर को जिस तरीके से आप चाहें, जो भी फॉर्मेट आप देना चाहें उस तरीके से बना सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर अच्छी लगी हो ये वीडियो तो इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी सवाल है, कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। इसी के साथ अब इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। बाय।